मेश विवसाइक शेत्र में उच्छधिकारियों के साथ आवश्यक विश्यों पर चर्चा होगी आपके किसी परियोजना को सरकारी लाब राप्त होने की सम्धावना है कार्याले से जुड़े कारे के लिए प्रवास के भी योग है विशब गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन मिश्रुफ फल्दाई रहेगा व्यापारी अपने व्यापार में धन लगा कर नए कारे का प्रारंब कर सकेंगे और भविश्य के लिए योजना भी बना पाएंगे विदेश कमन की सम्भावना भी है मिथुन गणेश जी चेतावनी देते हुए बताते हैं कि गुस्से की भावना आपको हानी पहुँचा सकती है बिमार व्यक्ती नई चिकित सा या उप्रेशन ना कराए बदनामी राभू इसका ध्यान रखे कम बोल कर वाद विवाद यमन मुटाब दूर कर सकेंगे कर संबीदन शीलता और प्रेम की भावनाओं से हरा भरामन आज विप्रीत लिंग्य पात्रों की तरफ अधिक आकरशित होगा वैभवी मौच शोग की वस्तुएं नई वस्त्राभूशन तथा वाहन वगेरा की खरीदारी होगी सिंग गनेशी कहते हैं कि उदासी नुरत्ती और संदेह की भावना आपके मन को बेचैन बनाएंगे दैनेकार्य विलम से पूरे होगे परिश्रम तो अधिक करेंगे परन्तू फल कम मिलेगा नौकरी में संभल कर रहें कन्या आज का दिन चंता और उद्वेक से परिपूर होगा पेट की गड़बड़ी से स्वास्थे खराप होगा विद्यार्तियों की पढ़ाई में अवरोद आएगा अचानक धन खर्चाएगा बौधिक चच्चाएग और समझोते में असफलता मिलेगी तुला गणेश जी आज के दिन साफथान रहने की चेतावनी देते हैं विचारों की भरमार आपको मांसिक रूप से स्वस्थ बनाएगी माता और स्त्रीवर्ग संबंदित चंता सताएगी आज के दिन यातरा स्थगित रखें विष्चे आज आपके लिए लाबदाई दिन है ऐसा गड़ेश जी कहते हैं आज आर्थिक लाब होने के साथ साथ भाग्य में भी लाब होगा स्नेही जनों के साथ संबंदों में प्रेम की अधित्ता रहेगी धन गणेशी सावधान करते हुए कहते हैं कि परिवार जनों के साथ होने वाली गलत फेहमी से बचें वियर्थ में धन खर्च होगा मानसिक उचार और दुविदा के कारण महतोपूर्ण ने नहीं ले सकेंगे कारियों में निर्धारित सफलता नहीं प्राप्त कर सकेंगे मकर ईश्वर भक्ती और पूजा पार्ट से आज के दिन का श्रीकडेश कहें परिवार में मंगलकारी वातावरन रहेगा दोस्तों और सगे संबंधियों की तरफ से भेट उपहार मिलने से आनंद अनुभव करेंगे कुम पैसे के लेन दिन या जमानत आपको फसान आदे इसका ध्यान रखने के लिए कनेशी कहते हैं एक आगरता का आभाव मानसिक और स्वस्तता बढ़ाएका स्वास्ती के संबंध में प्रश्न खड़े हुँगे मी समाच में अगरिम स्तान प्राप्त कर सकेंगे समाची कार्यों में भाग लेने जाना होगा बुजुर्कों और मित्रों का सहय योग मिलेगा मित्रमंडल में नए मित्र जोढ़ेंगे नौकरी और व्यवसाय में आय व्रद्धी का योग है